तो वह सबको पता होगा अभी recently MTV hustle 4 show start हुआ है एंड इस शो का जज है ikka एंड raftaar. तो वहाँ पर हुआ है कि एमटीवी hustle 4 के फर्स्ट एपिसोड पर एक बंदा honey singh को पोक करते हुए कमबैक वाले लाइन को बोल रहा था और उसके बाद इस बंदे को honey singh के फैन की तरफ से बहुत सारे हेट मिलने लगे। उसके रिसेंट वीडियो पर honey singh के फैंस ने बहुत सारे comment भी किया एंड उसके बाद वो बंदा सबसे माफी मांगते हुए क्या कहते हैं आप देखिए।
गाइस, मेरी हसल सीजन 4 की एक रील बाहर आई है और सारे फैंस ने मुझे खुले गले से गालियां देनी शुरू कर दी हैं। I mean, मुझे फील होने लगा है I am never gonna be a millionaire. DM भर गए हैं, सब में सेम बात है, जिससे मेरी मम्मी को हिचकी आने लगी है। देखो यार, मैं भी पाजी के गाने सुन के बड़ा हुआ हूं, कोई डिसरिस्पेक्ट नहीं है, बल्कि मैं हाथ जोड़ के आज सारे फैन से कहता हूं, यारो मुझे मुआफ करो, मैं नशे में था जो मैंने वो जोक लिखा। 7 बजे एपिसोड आ रहा है, उसमें और भी बहुत अच्छी अच्छी चीजें हैं, प्लीज मुझे वॉल्यूम 1 गाना डेडिकेट करना बंद करो।
तो गाइस इस चीज को लेकर honey singh के मैनेजमेंट की तरफ से भी एक स्टोरी देखने को मिला। This is really funny, first you getting loser जजेस and then you had to poke and to make your loser so viral. तो गाइस इस चीज के बारे में आप लोग क्या कहना चाहते हो, आप लोग अपना राय comment करके जरूर बताना। और हाँ, आप honey singh के फैन हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब भी कर देना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।